गेहूं के आटे से बिल्कुल नए तरीके का चटपटा सा नाश्ता बना है, जो कि खाने में काफ़ी कुरकुरा और इसे आप झटपट से बना सकते हैं। चाय और कॉफ़ी के साथ ये नाश्ता बहुत ही मज़ेदार लगता है और काफ़ी सिंपल तरीके से बहुत ही कम मसाले से इस नाश्ते को बनाया है और 10 से 15 मिनट में ये बनके रेडी हो जाता है। तो अगर आपको कुछ डिफरेंट खाना हो तो ये वाला नाश्ता आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी ये बहुत पसंद आएगा। तो रेसिपी शुरू करने से पहले अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और कॉमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए इसकी रेसिपी को चुटकी में बनाते हैं।
तो इस टेस्टी से नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले लेते हैं हम परात और इसमें हम डालेंगे गेहूं का आटा। तो यहाँ पे इस कप से मेजर करके मैंने दो कप गेहूं का आटा लिया है और इसमें हम डालते हैं सबसे पहले टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और फिर इसमें हम डालेंगे अजवाइन। अजवाइन को हाथ से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे तो बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा और अजवाइन जो है पचाने में भी हेल्प करता है, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा अजवाइन डाल रहे हैं, लेकिन ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। और फिर इसमें हम डालते हैं दो चम्मच तेल और अच्छे से आटे के साथ मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा मोयन वगैरह नहीं लगाना है, सिर्फ तेल डालने से क्या होता है कि ये नाश्ता बहुत ही क्रिस्पी बनेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल ऐड किया है। आप चाहें तो इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। और तेल को आटे के साथ मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालते हैं धीरे धीरे करते हुए पानी। तो अभी हम यहाँ पर वन फोर्थ कप पानी डालकर इसे अच्छे से नीट करेंगे। तो यहाँ पे जो हमें आटा लगाना है बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं लगाना है और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाना है। तो धीरे धीरे करते हुए पानी डालने से आप देख रहे हैं ना, जो आटा है बिल्कुल अच्छे से बंध रहा है। आज जो नाश्ता बना रही हूँ उसमें मैं गेहूँ के आटे का यूज़ कर रही हूँ, लेकिन आप चाहें तो इसी नाश्ते को मैदे से भी बना सकते हैं या फिर आप इस नाश्ते को बनाने के लिए आधा गेहूं का आटा और आधा मैदा ऐड कर सकते हैं। और हमेशा पानी डालते समय ये ध्यान रखना है कि एक साथ पानी नहीं डालना है, नहीं तो आटा गीला हो सकता है। और यहाँ पे ये देखिए बिल्कुल अच्छे से जो आटा है ना बन गया है। और ये आटा आप देख रहे हैं ना, इसी तरीके से ये मीडियम सॉफ्ट होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा कड़ा ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट। तो मीडियम सॉफ्ट आटा लगाने का कारण ये भी है कि ये तेल बहुत कम अब्जॉर्ब करता है और इससे जो नाश्ता बनता है वो काफ़ी क्रिस्पी बनता है। तो बस इस तरीके से आटा लगाने के बाद अब इसे हमें मसालेदार बनाना है। तो इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा sesame सीड यानी कि सफ़ेद तिल, ये जितना ज़्यादा खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से ऐड कर सकते हैं। और साथ ही में इसमें हम डालते हैं Chilli flakes और अच्छी क्वांटिटी में हम यहाँ पे धनिया पत्ता डाल रहे हैं, जिससे कि इस नाश्ते का टेस्ट और भी अच्छा आएगा। तो यहाँ पर सभी चीज़ों को डालकर एक बार अच्छे से मिक्स करके फिर से हम इसे नीट कर लेंगे जब तक कि ये आटा जो है अच्छे से स्मूथ ना हो जाए। तो यहाँ पे इस आटा को लगाने के लिए मसाले आप जो खाना पसंद करते हैं वो यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और बहुत ही ये टेस्टी नाश्ता बन के रेडी होता है। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, खाने में काफ़ी अमेजिंग और क्रिस्पी है और गेहूँ के आटे से तो इसे आप बहुत ही आराम से बना सकते हैं। और मैं आप सभी के कमेंट्स पढ़ती हूँ और कोशिश करती हूँ कि सभी का जवाब दूँ। तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इस तरीके से देखिए बिल्कुल परफेक्ट हमारा आटा बन के रेडी हो गया है। और अब इसे हम ढक देते हैं और 15 से 20 मिनट साइड रखते हैं, जिससे कि ये आटा अच्छे से सेट हो जाएगा।
अगर आप मुझसे पर्सनल कुकिंग सीखना चाहते हैं तो मेरे बहुत सारे कोर्सेज हैं, इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। सभी कोर्सेज बहुत ही कम प्राइस में हैं, तो इसके लिए आप मेरे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है।
तो जब तक हमारा आटा सेट हो रहा है तब तक चलिए हम मज़ेदार सी फिलिंग बना लेते हैं। तो फिलिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिसे अच्छे से बॉयल कर लिया है और ये आलू थोड़े से ठंडे हो गए हैं। तो हमेशा जब भी आप फिलिंग के लिए आलू यूज़ करें तो ठंडे ही आलू लें, जिससे कि ये मिक्सचर स्टिकी नहीं होगा और बिल्कुल अच्छे से हम आलू को मैश कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे आलू को चाहें तो ग्रेट भी कर सकते हैं, लेकिन मैं हाथों से मैश करके बिल्कुल अच्छे से स्मूथ कर लेती हूँ। अगर थोड़े बहुत चंक्स हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस यहाँ पे मोटे चंक्स नहीं होने चाहिए, नहीं तो फिलिंग करते समय प्रॉब्लम होगी। तो बस इस तरीके से आलू को मैश कर लिया है और अब इसमें हम डालते हैं सभी मसाले। तो यहाँ पे हम सबसे पहले हरी मिर्च डाल रहे हैं। ये आप जितना स्पाइसी खाना पसंद करते हैं उस हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम डालते हैं amchur powder, जिससे कि बहुत ही चटपटा सा टेस्ट आएगा। अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है ना तो आप इसमें थोड़ा सा चाट मसाला डाल दीजिए या फिर आप इसमें नींबू के रस का भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालते हैं और साथ में यहाँ पे हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल रहे हैं, जो कि कश्मीरी है, तीखी बिल्कुल भी नहीं है। अब इसमें हम डालते हैं थोड़ा सा जीरा पाउडर और साथ में यहाँ पे हम बारीक कटे हुए प्याज भी डाल देते हैं और अच्छी क्वांटिटी में हम यहाँ पे Chilli flakes डाल रहे हैं, जिससे कि ये काफ़ी मसालेदार लगेगा। और साथ में यहाँ पे हम भर भर के धनिया पत्ती डाल रहे हैं, क्योंकि मुझे धनिया पत्ती का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। और अब इसमें हम डालते हैं दो से तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर डालना बिल्कुल भी मिस नहीं करना है, क्योंकि जब हम फ्राई करेंगे ना तो आलू फट के बाहर तेल में निकलेंगे और फिर नाश्ता क्रिस्पी नहीं बनेगा, अच्छा नहीं बनेगा। इसलिए कॉर्नफ्लावर डालकर इसे हमें बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेना है। तो बस यहाँ पे कॉर्नफ्लावर ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ बाइंडिंग के लिए मैंने दो से तीन चम्मच ही ऐड किया है। तो यहाँ पे मैं बहुत ही कम मसाले का यूज़ करके ये फिलिंग बना रही हूँ, जिससे कि इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। आप यहाँ पे मसाले अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं और मसाले आप जो खाना पसंद करते हैं वो भी आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो बस यहाँ पे बिल्कुल बेसिक से मसालों को डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये हमारी बहुत ही टेस्टी चटपटी सी फिलिंग बन के रेडी हो गई है। और 15 मिनट्स हो गया, हमारा आटा भी बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। तो इसे एक बार हम नीट करके थोड़ा सा स्मूथ कर लेते हैं। यहाँ पे हमें बहुत ज़्यादा नीट नहीं करना है, बस सिंपली थोड़ा सा स्मूथ करने के बाद अब इसे हम इक्वल दो पोर्शंस में डिवाइड करेंगे। अब चलिए इसे हमें बेलना है। तो बेलने के लिए सबसे पहले हम सूखा आटा स्प्रिंकल कर देते हैं। उसके बाद हम इस बॉल को बिल्कुल अच्छे से स्मूथ करके रोल करेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे एक बड़ी रोटी बनाना है, एक साथ में हम कई नाश्ते बना लेंगे, इसलिए मैंने आटे का बड़ा पोर्शन लिया है और इसे हम बिल्कुल अच्छे से अब रोल कर लेते हैं। तो आप देख रहे हैं ना, ये आटा कितना मसालेदार दिख रहा है। और बेलते समय ये ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पे सूखा आटा तो बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, नहीं तो ये नाश्ता अच्छा नहीं बनेगा, काफ़ी ड्राई बनेगा। और ये ध्यान रहे कि जब भी आप बेलें तो किनारों से ही बेलें, बीच में बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं अप्लाई करना है, नहीं तो बीच से रोटी पतली हो जाएगी और किनारे मोटे हो जाएंगे। इस आटे से आज मैं बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बना रही हूँ, लेकिन आप चाहें ना इसी आटे का यूज़ करके गर्मा गर्म फुली फुली पूरियाँ भी बना सकते हैं। इससे पहले मैंने बहुत ही मसालेदार टेस्टी आलू की पूरी और पराठे बनाए थे, तो इसकी रेसिपी को अगर आपने नहीं देखा है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ पे क्लिक करके इसे आप ज़रूर देखिए। तो एक बड़ी रोटी बेलने के बाद अब हम साइड्स को ट्रिम कर लेते हैं, क्योंकि हमें साइड्स जो यहाँ पे प्लेन चाहिए, अनइवन से साइड्स नहीं चाहिए। अब चारों ओर से ट्रिम करने के बाद अब इसके ऊपर हम लगाते हैं आलू की फिलिंग, जो कि मैंने पहले बना के रखा हुआ था।
तो बस इस तरीके से कहीं कहीं थोड़ा थोड़ा फिलिंग लगाकर अब हम इसे स्प्रेड कर लेंगे। तो मैंने स्प्रेड करने के लिए यहाँ पे बटर नाइफ लिया है, आप स्पून से भी स्प्रेड कर सकते हैं। तो बस जैसे मक्खन लगाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही हमें इसे स्प्रेड करना है। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा हमें फिलिंग का मोटा लेयर नहीं स्प्रेड करना है, बिल्कुल इसी तरीके से इवन करते हुए पतला सा लेयर स्प्रेड करेंगे। आप चाहें तो इस आलू की फिलिंग के ऊपर थोड़ा सा टोमेटो केचप या फिर हरी चटनी भी स्प्रेड कर देंगे तो भी ये खाने में अच्छा लगेगा। लेकिन मैंने इस तरीके से ही प्लेन रखा है क्योंकि आज इसे हम बनाने जा रहे हैं चीज़ी। तो बस चारों ओर से आलू की फिलिंग को स्प्रेड करने के बाद अब इसके ऊपर हम ग्रेट करते हैं चीज़। तो यहाँ पे मैंने ये प्रोसेस चीज़ लिया है और जितना ज़्यादा आपको चीज़ खाना उस हिसाब से आप यहाँ पे स्प्रेड कर सकते हैं। चाहे तो आप यहाँ पे मोज़रेला चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं और चीज़ को चारों ओर इवनली ग्रेट करने के बाद हाथों से हम स्लाइटली प्रेस कर देते हैं, जिससे कि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। अगर आप चीज़ नहीं खाते हैं तो आप बगैर चीज़ के भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि चीज़ डालना ही है, क्योंकि बच्चों को ये बहुत पसंद आता है, इसलिए मैंने इस नाश्ते को थोड़ा सा चीज़ी कर दिया है। और अब हमें यहाँ पे छोटे छोटे स्क्वायर्स चाहिए तो हम इसे इस तरीके से कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक बड़ी रोटी बेल के मैंने सिक्स इक्वल पोर्शंस निकाल लिए हैं और अब हम इसे पैटीज़ का शेप देंगे। तो बस एक स्क्वायर को लेते हैं और इस तरीके से हम फोल्ड कर लेंगे। तो फोल्ड करने से बहुत ही आसानी से स्टिक हो जाएगा। यहाँ पर आपको पानी वगैरह कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। और इस तरीके से ये देखिए, फोल्ड करने से बिल्कुल पैटीज़ का लुक आ रहा है। और यहाँ पर आप चाहें तो इसके रोल्स भी बना सकते हैं। तो शेप यहाँ पर आप जो देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। तो बस इस तरीके से सभी को पैटीज़ की तरफ फोल्ड करने के बाद अब इसे हमें फ्राई करना है। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने तेल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लिया है और गर्म तेल में हम डालते हैं सभी आलू पेटीज़। तो यहाँ पे मैंने एक बार में तीन ही पैटीज़ डाले हैं और ध्यान है कि जब भी आप इस नाश्ते को फ्राई करें तो तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये ऊपर से बहुत जल्दी लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा रहेगा। तो बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम पर रखकर इसे उलट पलट के फ्राई करेंगे। सेम वैसे ही जैसे हम समोसे वगैरह फ्राई करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही ऑयल का टेम्परेचर होना चाहिए, ना बहुत ज़्यादा गर्म ना बहुत ज़्यादा ठंडा। ठंडा भी रहा तेल तो बहुत ज़्यादा तेल अब्जॉर्ब करेगा आटा और ये नाश्ता काफ़ी ऑयली हो जाएगा। तो बस इसे हमें उलट पलट के फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन ब्राउन और क्रिस्प ना हो जाए। और आप देख रहे हैं ना, जो आलू की फिलिंग है फ्राई करते समय बिल्कुल भी बाहर नहीं आ रही है। इसका टेस्ट काफ़ी हद तक समोसे की तरह ही लगता है। बस इसे बनाना आपने देखा इतना आसान है, ना ही समोसे की तरह इसे भरना है, ना ही बहुत ज़्यादा मसाले यूज़ करने हैं और बिल्कुल मिनटों में और बहुत ही कम तैयारी में ये नाश्ता बन के रेडी होता है। तो इस तरीके से देखिए चार से पाँच मिनट में ये नाश्ता बन के रेडी हो गया है। काफ़ी कुरकुरा मज़ेदार सा बना है और इसे मैं आपको तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितना चीज़ी है, बहुत ही टेस्टी है और सिर्फ गेहूं के आटे और आलू की मज़ेदार की फिलिंग से ये नाश्ता काफ़ी चटपटा बनता है। इसे आप हरी चटनी या टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं। हरी चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पे है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है, वहाँ पे क्लिक करके आप ज़रूर देखिए। हम्म, अच्छी बनी है।
तो अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और कमेंट में अच्छी बनी है ज़रूर लिखिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और इससे पहले मैंने गेहूं के आटे से बहुत ही टेस्टी सा ट्रायंगल्स भी बनाया था, तो इसकी रेसिपी को आप यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देखिए।